हेलो फ्रेंड्स, welcome back to my channel इस वीडियो में हम देखेंगे second logarithmic test जब भी first logarithmic test fail हो जाता है तो वहाँ पर हम use करते है second logarithmic test ठीक है, तो ये simple apply करना है मैंने बताता है जहाँ पर भी un upon un plus one आएगा greater than one आता है तो वो convergent होता है otherwise divergent होता है जब less than one आएगा और equal to one पर तो test क्या हो जाता है fail हो जाता है ठीक है तो जब भी logarithmic test जो हमने पहले वाला पढ़ा था अगर वो fail हो जाता है तब हम इसको apply करते हैं यहाँ तक वैसे कम ही question मिलेंगे ठीक है तो आगे हम देखते हैं इससे related कोई question नहीं है फिलहार आगे हम देखते हैं कि जितना भी हमने test पढ़ा है जितने सारे test हमने पढ़े हैं उनकी एक summary पढ़ लेते हैं कि किस test को हमें कहाँ पर use करने है comparison is applied only when UN does not involve any power of X मतलब comparison test को तब use नहीं करना है मतलब comparison test को हम तब use करेंगे जब हमारे question में X की power ना हो और उसमें कोई factorial ना हो ठीक है simple अगर आपको कोई भी term मिलती है जैसे 1 upon n plus 1 1 upon n square plus 1 तो उस case में हम comparison test को apply करेंगे लेकिन अगर हमें factorial X की powers दिखाई दी तो comparison test apply नहीं होगा second आता है कौची root test कौची root test अभी apply होता है जब क्या होता है something की power something ही मतलब n की terms में ही यह है मतलब function की power function होता है n की terms में है इसकी power भी n की terms में ही होगी तो कौची root test ही apply होता है ठीक है next step when the series involves increasing power of X जब X की power बढ़ती हुई दिखाई देंगे जैसे first term में X second में X square X cube बढ़ती हुई अगर X की power दिखाई देती है और उसकी condition हमें पता ही होती है अगर equal to one आता है तो test fail हो जाता है तब हम क्या choose करते है d-lumbert ratio test के fail होने के बाद हम क्या करते है rabis test apply करते है ठीक है अब आपको clear हो गया होगा अगर comparison test apply करना है तो वही उसके अंदर ना X होना चाहिए ना है उसके अंदर factorial होना चाहिए कौची root test तो अपना अलगी रास्ता बना के चलता है कि function की power function शुरुआत कहां से होती है जाद तर question की जहां पर आपको x वगेरा देखने को मिलेगा या factorial देखने को मिलता है वहाँ पर आपको सीधर डिलंबर रेशो टेस्ट अपलाई करना होता है तो जाद तर question यहीं से शुरू होते है ठीक है जिसमें x की power नहीं है factorial नहीं है उसमें comparison test अपलाई करो जिसमें है वहाँ पर डिलंबर रेशो टेस्ट अपलाई करो अगर डिलंबर रेशो टेस्ट फेल हो जाता है तो हम राविस टेस्ट अपलाई करते हैं या फिर गॉस टेस्ट अपलाई करते हैं राविस टेस्ट अपलाई भी कर सकते हैं और गॉस टेस्ट भी अपलाई कर सकते हैं गॉस्टर्स तभी apply होता है जब उसकी condition fulfill हो मतलब इसके इसके अंदर जो भी term बनेगी गॉस्टर्स apply करने के लिए हम क्या करते हैं उसमें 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 उसके निकालते हैं तो इसमें इसके निकालते हैं तो इसमें क्या बनता है अगर इसको solve करने पर हम binomial theorem apply करके 1 plus lambda upon n plus o n square मतलब जो इसकी condition थी क्या condition थी गॉस test की 1 plus lambda upon n plus o n o 1 by n square un upon un plus 1 की जो भी value आएगी इसको में binomial apply करके अगर इस तरह की condition बनती है तो हम gauss test apply कर सते हैं अदरवाइस नहीं कर सते हैं ठीक है वरना हम delumber ratio के बाद ravis test ही apply करेंगे और ये दोलों तब apply होते हैं जब un upon un plus 1 में e नहीं आता है अगर un upon un plus 1 में e आ जाता है चाहे one upon में हो इसकी value e आ जाए one upon e हो चाहे one upon x e हो ठीक है इसकी value में अगर e आ जाता है तो वहाँ पर हम logarithmic test apply करते हैं कौन सा first वाला जो हमने पढ़ता और अगर first वाला first वाले की condition ये हैं ठीक है convergent और divergent की equal to 1 पर fail हो जाता है और अगर first वाला भी logarithmic test fail हो जाता है तो फिर हम second वाला apply करते हैं तो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आपको सारे के सारे test apply करने हैं ठीक है आपको practice से ही आएगा जातर questions में आपको डिलंबर रेशो टेस्ट ये अपलाई करना होता है अगर आपको वहाँ पर एक्स दिखाई दे रहा है या factorial न दिखाई दे रहा है ठीक है जिसमें x नहीं है factorial नहीं दिख रहा है वहाँ पर comparison test जहां पर function की power function नहीं होता है तो राबिस test apply कर सकते हैं गॉस टेस्ट भी apply कर सकते हैं वस गॉस टेस्ट के लिए फिक्स कंडिशन है इसमें बाइनोमिल अप्लाई करके हमें इस कंडिशन में change करना होता ठीक है फिर लैमडा की उपर depend कर जाता है वो मैंने लास्ट क्लास में गोस्ट पूरा complete कराया हुआ है ठीक है और अगर इसमें यह वैल्यू निकालते हैं अगर इसमें राजाता है तो हम फिर अप्लाई करते हैं फिर हम को लोगारिध्मिक टेस्ट फर्स्ट वाला वेलब घला होते हैं इस करूंघ होती है कि पहले तो हम यही अप्लाइ करेंगे कौन सा राभेस टेस्ट भी यह लंबट तो टेस्ट ही apply करेंगे इन दो condition में तो हम बोल देंगे भले ही चाहिए इसकी value 1 upon मालो इसकी value आपकी आई है 1 upon x equation करा रहा है उसमें आपको clear हो जाएगा वैसे यह logarithmic test वाली वीडियो में आपने un upon un plus 1 निकाला आईए ठीक है तो greater than 1 पर convergent है 1 upon xe less than 1 पर divergent है कोई equation और 1 upon xe equal to 1 पर fail हो जाता है तो इस condition में हम logarithmic test apply करेंगे यहाँ पर तो हमें fix हो गया यहाँ पर तो हमें delimber ratio से ही पता चल गया बट यह वाली जो condition हो जाती है x equals to 1 upon e यह जो आया है इसमें हम फिर logarithmic test apply करते हैं ठीक है तो logarithmic test वाली वीडियो आप देख लेना उसमें आपको समाझ आ जाएगा अच्छे से आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और हर एक टॉपिक की आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी हर एक की तो नहीं मतलब कुछ टॉपिक्स की प्लेलिस्ट बनी हुई है तो वहां से आप जा करके टॉपिक्स देख सकते हूं ठीक है